नमस्कार मा की रसोई में आपका स्वगत है मैं मुम्ता शर्मा आज बनाने जा रहे हूं पालक पनीर पालक पनीर बनाने के लिए हमें सामगरी चाहिए पालक 500 ग्राम पनीर 250 ग्राम कटा हरा धनिया 2-3 चम्मच पिसी हरी मिर्च 3-4 या स्वाधनुसाग पिसा अत्रक 1-2 चम्मच गेहूं का आठा 2-3 चम्मच क्रीम 2-3 चम्मच भुना जीरा 1-1 चम्मच नीम्बुकारस 2-3 चम्मच कुटी काली मिर्च आधा चम्मच नमक स्वाधनुसाग साबुद धनिया आधा चम्मच जीरा आधा चम्मच हींग 1-4 चम्मच देशी घी 1 चम्मच तेल पनीर तलने के लिए और पानी अशकता के अनुसाग सबसे पहले गैस जलाएंगे और हांडी में पालक डाल कर उबालेंगे अब इसमें आधा कप पानी और नमक डाल कर मिला देंगे और एक से दो मिनट पकने के लिए रखतेंगे अब दूसरी गैस पर हांडी को रखेंगे और पैन में तेल डाल कर गरम करेंगे और पनीर डाल कर अलट पलट कर भून लेंगे हलका सुनेरे रंका होने तक इसको भूनने में एक मिनट का समय लगेगा अब दोनों गैसो को बंद कर देंगे और पनीर को एक पलेट में निकाल लेंगे अब पनीर को 2 मिनट के लिए गुनगुने पानी में डाल कर रख देंगे जो कि हमने पहले से ही गुनगुना किया हुआ है अब गरम पानी से पनीर को एक प्लेट में निकाल लेंगे पालक भी हमारा उबल कर तयार हो चुका है अब हम इसको एक कटोरे में निकाल कर ब्लेंडर से पीस लेगे गैस जलाएंगे और पैन में देशी घी डालेंगे इसमें हींग, जीरा, धनिया, अद्रक, हरी मिर्च डाल कर 30 सेकिंड के लिए भून लेंगे इसको बनाने में 3-4 मिनिट का समय लगता है आब इसमें पालक को डालेंगे और लगातार चलाते रहेंगे आब इसमें 1-2 चमच, गेहू का आटा डालेंगे और मिसरन में चलाते ही मिलाएंगे पालक को हमने पहले से ही धो कर साफ करके काटा हुआ है आप इसमें स्वादनुसार नमक डालेंगे और फिर से चलाएंगे आप इसमें कटा हरा धनिया डालकर फिर से चलाते हुए मिलाएंगे आप इसमें भुना जीरा डालेंगे और एक बार फिर से चलाएंगे अब इसमें निम्बू का रश डालेंगे एक से दो चम्मच और एक बार फिर से चलाएंगे अब इसमें भुना हुआ पनीर डालेंगे और सामगरी में चलाते हुए मिलाएंगे अब इसमें एक से दो चुटकी काली मिर्च डालेंगे पिसी भी और एक से दो चम्मच क्रेम डालका सामगरी में अच्छे से मिलाएंगे अब धक्कन लगाएंगे और गैस को बंद कर देंगे अब धक्कन उतारेंगे और एक कटोरे में सबजी को निकालेंगे और क्रीम वे हरे धनिये से सजाकर गर्मा गर्म पराथा पूड़ी चावल रोटी यादी के साथ परोसेंगे हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट्स में बताएं और यदि आपका कोई सवाल है तो उसको भी आप पूच सकते हैं अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और हमारे चैनल की सदस्चता अवश्ये लें यानि की सब्सक्राइब परिए इस वीडि को आप हमारी बैवसाई मा की रसोई टोटनेट पर भी पढ़ सकते हैं तो फिर मिलते हैं एक और नए वेंजन के साथ धन्यवाद बेओब लेडियो था उन्यवाद